So good morning guys और 23 जून के Current Affairs के Revision वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का Revision करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बने अभी? मुस्तफ़ा अल कदीमी। इराक की कैपिटल बगदाद है, करेंसी है इराकी दिनार और प्रेसिडेंट है बराम सली। फिर है तोमान, ये किस देश की नई प्रस्तावित मुद्रा है? तो ये है ईरान की, और अभी तक जो थी इसकी वो थी ईरानी रियाल। अच्छा, ये तोमान और ईरानी रियाल के बीच में एक रिलेशन मैंने आप लोगों को बताया था, क्या रिलेशन है वो मैं आप लोगों से जानना चाहूंगा। बाकी ईरान की बात करेंगे, कैपिटल तेहरान है और प्रेसिडेंट है हसन रूहानी। फिर ब्राजील में भारत के नए राजदूत Ambassador कौन बने? तो आंसर होगा सुरेश के रेड्डी। ब्राजील की कैपिटल ब्राजीलिया है, करेंसी है ब्राजीलियन रियाल और जेयर बोल्सनारो यहाँ के प्रेसिडेंट है, जो कि अभी हमारे रिपब्लिक डे पर चीफ गेस्ट भी थे। फिर है आरबीएल बैंक के सीआरओ चीफ रिस्क ऑफिसर मुख्य जोखिम अधिकारी कौन बने? तो आंसर होगा दीपक कुमार। आरबीएल बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एमडी सीईओ हैं विश्वेश्वर आहूजा। और अभी यस बैंक के भी सीआरओ बने थे, कौन? नीरज धवन। फिर है आयुष कवच, ये एप्लीकेशन को किसने लॉन्च किया था, किस राज्य ने? उत्तर प्रदेश ने। इसमें आयुर्वेद और ट्रेडिशनल जो भी मेडिसिन होती हैं उसकी इंफॉर्मेशन मिल पाएगी आपको। यूपी के लखनऊ है कैपिटल और योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं, आनंदीबेन पटेल यहाँ के गवर्नर हैं। फिर है सुरक्षित दादा दादी और नाना नानी अभियान लॉन्च किया था किसने? नीति आयोग ने। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार है, सीईओ है अमिताभ कांत और इसके अध्यक्ष तो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं जो कि मोदी जी हैं। और इस अभियान का उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनकी देखभाल करना। फिर Vijayant at Kargil the life of Kargil hero नाम की बुक, तो इसको लिखा किसने? कर्नल वी एन थापर ने और विजयंत की बेटी नेहा द्विवेदी ने। ये कर्नल वी एन थापर विजयंत के पिता हैं और नेहा द्विवेदी उनकी बेटी है। ये जो विजयंत हैं ये शहीद हो गए थे 1999 में कारगिल युद्ध में और उन्हीं के ऊपर ये बुक लिखी है। फिर है पंजाब नेशनल बैंक ने पुनः इस्तेमाल किए जाने वाले पीपी किट के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया था? तो आंसर होगा आईआईटी। फिर है Punjab national bank housing finance ने पुनः इस्तेमाल रीयूज किए जाने वाले पीपी किट के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया था? तो आंसर होगा आईआईटी दिल्ली के साथ में। पीपीई किट में पीपीई का मतलब क्या होता है? पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। और अभी आईआईटी दिल्ली से आपको याद होगा इसने कोविड नाइन्टीन के प्रसार की भविष्यवाणी करने के लिए प्रकृति नाम से एक डैशबोर्ड भी तैयार किया था। फिर विश्व एथलेटिक्स डे कब मनाते हैं? वर्ल्ड एथलेटिक्स डे सात मई को मनाते हैं। वैसे कोई इसका फिक्स डे नहीं है हर साल, लेकिन मैक्सिमम टाइम ये मई में ही मनाया जाता है। जो भी डिसाइड होता है वो वर्ल्ड एथलेटिक्स इसका डिसीजन लेती है कि कब मनाना है। और वर्ल्ड एथलेटिक्स इसका हेडक्वार्टर मोनाको में है।
और नेशनल स्पोर्ट्स डे वो 29 अगस्त को मनाते हैं। मेजर ध्यानचंद जी थे महान हॉकी प्लेयर हमारे, उनके जन्मदिन को। और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे भी याद रखो, वो 6 अप्रैल को मनाते हैं। फिर है मिड डे मील राशन की सुविधा देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल है, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर हैं लालजी दास टंडन। बढ़ते हैं आगे। फिर है मैक्स बुपा हेल्थ इंश्योरेंस के नए एमडी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा कृष्णन रामचंद्रन को। फिर है नॉर्थ कोरिया के शासक किम जोंग उन को द्वितीय विश्व युद्ध के पदक से अभी किस देश ने सम्मानित किया? रशिया ने। और क्यों किया? तो सोवियत संघ के उन सैनिकों की स्मृति को संरक्षित करने के लिए जिनकी मृत्यु तृतीय विश्व युद्ध सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय नॉर्थ कोरिया में हुई थी। फिर प्रवासियों के लिए एग्जिट एप्लीकेशन को किस राज्य ने शुरू किया था? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल ने इसको शुरू किया था। तो दूसरे राज्यों के जो लोग पश्चिम बंगाल में फंसे हुए थे, अगर वो अपने राज्य में वापस जाना चाहते हैं तो वो इस एप्लीकेशन के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते थे। तो याद रखना, पश्चिम बंगाल में इसको शुरू किया था एग्जिट एप्लीकेशन को। फिर है भारतीय नौसेना ने एक अभियान शुरू किया था मालदीव से जो सैनिक फंसे हुए हैं वहां से वापस भारत लाने के लिए। इस उस अभियान का क्या नाम था? समुद्र सेतु। और इसमें जो दो जहाज लगाए थे उनके नाम थे जलश्वा और मगर। फिर young career award in nano science and technology से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा सौरभ लोढ़ा को। आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर हैं ये। और अभी आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर भी न्यूज में थे, उनका नाम है T Pradeep. Science and technology में 2020 का निक्केई एशिया अवार्ड मिला था उनको। फिर है आईबीआरडी। आईबीआरडी मतलब international bank for reconstruction and development में अमेरिका के नए प्रतिनिधि के रूप में किसे मनोनीत किया गया था? तो आंसर होगा अशोक माइकल पिंटो को। ये वर्ल्ड बैंक की एक ऋण शाखा है आईबीआरडी। फिर है आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा तरुण बजाज को। और आपको याद होगा अभी ये कॉरपोरेट अफेयर्स यानी कि आर्थिक मामलों के सचिव भी बने थे। फिर है किस राज्य सरकार ने निगाह योजना को शुरू किया था? तो हिमाचल प्रदेश की सरकार ने। इसमें उन लोगों के परिवारों के सदस्यों को जागरूक किया गया जिन परिवारों में, जिन घरों में देश के अन्य हिस्सों से लोग आ रहे हैं। उनको बोला गया कि भाई जो बाहर से आपके घर में लोग आ रहे हैं ना, तो उन्हें क्वारंटाइन रखो, थोड़ा सा डिस्टेंसिंग, इन चीज़ों का ध्यान रखो, क्योंकि अगर वो संक्रमित पाए जाते हैं तो आप लोग भी संक्रमित हो जाओगे। और ये तो है निगाह योजना। एक निगाह मोबाइल एप्लीकेशन भी आई थी जो कि आंध्र प्रदेश सरकार ने लॉन्च की थी चुनावों में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए, तो वो भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, legend of Sheldev the king who saved India नाम की बुक को अभी रिलीज किया गया है, इसके लेखक कौन है? अमिश त्रिपाठी हैं। फिर जिम्बाब्वे में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा विजय खंडूजा को। जिम्बाब्वे जिसकी कैपिटल है हरारे और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इमरसन मंगांगवा। फिर अमेरिका की नेशनल साइंस फाउंडेशन के डायरेक्टर कौन बन गए हैं? तो सेतुरमण पंचनाथन बन गए हैं। ये भारतीय मूल के हैं लेकिन अमेरिकी नागरिक हैं। फिर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, इंटरनेशनल योगा डे हमने कब मनाया? अभी 21 जून को। इसकी थीम पूछ रहे हैं, yoga for health, yoga at home इसकी थीम है। और 21 जून को दो इंपॉर्टेंट डे मैंने आपको और बताए थे, एक तो वर्ल्ड म्यूजिक डे और 21 जून को ही वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे भी मनाया, जिसकी थीम थी एनेबलिंग ऑटोनॉमस टेक्नोलॉजीज। फिर ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक मुकेश अंबानी दुनिया में कौन से नंबर के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? टॉप टेन में आ गए हैं ये और नाइन्थ नंबर पे हैं। टॉप पे जेफ बेजोस है, अमेजन के संस्थापक। और अभी इनकी जो कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज, वो 150 बिलियन डॉलर के मार्केट कैपिटल को पार करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है। फिर है तेलंगाना ने मौसम संबंधी जानकारी देने के लिए कौन सी एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा टी एस वेदर। और इसी तरह से अभी बेंगलुरु में आई फ्लोज नाम के एप्लीकेशन को लॉन्च किया और मुंबई में मेघदूत नाम के एप्लीकेशन को। फिर है भारत की जलवायु संकट की राष्ट्रीय रिपोर्ट में बताया कि 2019 में, में बताया कि 1901 से लेकर 2018 के बीच में भारत का एवरेज टेम्परेचर कितना बढ़ा है, 0.7 डिग्री सेल्सियस बढ़ा है। और ये भी बताया इसमें कि 2099 तक अगर सब कुछ हमारे कंट्रोल में रहा, जैसे कि पोल्यूशन को कंट्रोल करने से हम रोक पाए, पेड़ों को कटने से रोक पाए, हरियाली को बढ़ा पाए, तो जो टेम्परेचर होगा औसतन टेम्परेचर वो 2.7 डिग्री सेल्सियस ही बढ़ेगा। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो 4.4 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक बढ़ जाएगा, जो काफी खतरनाक होगा। फिर जर्मनी ने जनता को कोरोना से बचाने के लिए एक एप्लीकेशन अभी लॉन्च किया है, क्या नाम है उसका? कोविड वॉर्न नाम है। जर्मनी कैपिटल बर्लिन है, करेंसी है यूरो और यहाँ के चांसलर का नाम है एंजेला मर्केल, प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर। फिर defence institute of science advance technology ने किस नाम से मास्क बनाया है? तो पवित्र पति नाम से मास्क बनाया है। यह आयुर्वेद प्रोडक्ट से बना हुआ है और ये एक बायोडिग्रेडेबल फेस मास्क है। फिर अभी किस देश ने निमोनिया वैक्सीन की आपूर्ति करने के लिए यूनिसेफ के साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा भारत ने। और जिस वैक्सीन की आपूर्ति की जाएगी उसका नाम है न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन। और कितनी खुराक देगा? 10 मिलियन खुराक देगा भारत। यूनिसेफ मतलब होता है United Nation Children's Fund, New York में हेडक्वार्टर है और इसकी हेड है हेनरिटा एच फोर है। फिर फेसबुक ने किस स्वीडिश मैपिंग कंपनी का अधिग्रहण कर लिया? तो आंसर होगा मैपिलेरी, स्वीडन की कंपनी है ये। फेसबुक की स्थापना 2004 में हुई थी, कैलिफोर्निया यूएस में हेडक्वार्टर है। मार्क जुकरबर्ग इसके हेड है, फाउंडर हैं और वर्तमान में इसके सीईओ भी हैं। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न पूछा जा रहा है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? तो आंसर होगा कैनबरा है। और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कौन है? स्कॉट मॉरिसन है। अच्छा, आपको याद होगा अभी आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग आई थी, उसमें पहली बार टॉप पे रहा था ऑस्ट्रेलिया और टेस्ट रैंकिंग में भी ऑस्ट्रेलिया ही टॉप पे रहा था और ओडीआई रैंकिंग में इस बार इंग्लैंड टॉप पे था। ऑस्ट्रेलिया से एक और पॉइंट आपको बताता हूँ, एक पिच ब्लेक वायु सैन्य अभ्यास है जो कि ऑस्ट्रेलिया के द्वारा आयोजित किया जाता है। कई देश इसमें हिस्सा लेते हैं, भारत भी 2018 से इसमें हिस्सा ले रहा है, लेकिन इस बार ये रद्द कर दिया गया। ये एक बाई एनुअल एक्सरसाइज है, कोविड नाइन्टीन के कारण रद्द कर दिया इसे। फिर सिप्री का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नाम से ही क्लियर है, Stockholm International Peace Research Institute इसका फुल फॉर्म हो गया। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? स्टॉकहोम स्वीडन में। और इसने बताया था, अभी एक रिपोर्ट आई थी कि जो न्यूक्लियर वेपन्स है वो सबसे ज़्यादा किसके पास हैं, तो सबसे ज़्यादा रशिया के पास है, फिर अमेरिका के पास है और फिर चाइना के पास है। 350 लगभग है चाइना के पास, और भारत के पास 150 के आसपास है और पाकिस्तान के पास 160 है। और इसके अलावा कुछ समय पहले इसने एक और रिपोर्ट दी थी, उसमें बताया था कि सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च कौन करता है, तो यूएसए करता है, दूसरे नंबर पे चाइना और तीसरे नंबर पे बताया था भारत। और उससे पहले जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया था कि हथियार खरीदने के मामले में आ, कौन सा देश टॉप पर है, तो साउ साउथ तो सऊदी अरब, सेकंड नंबर पर है भारत। फिर एक किस देश ने नाबालिगों को दी जाने वाली मौत की सजा को खत्म कर दिया, तो आंसर क्या होगा? सऊदी अरब ही होगा। सऊदी अरब की कैपिटल रियाद है, करेंसी है सऊदी रियाल। फिर है केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण मंत्री कौन है हमारे? नरेंद्र सिंह तोमर है। इनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है मुरैना, मध्य प्रदेश। और अभी आपको याद होगा इन्होंने किसान रथ एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। फिर है shuttling to the top the story of PV Sindhu नाम की जो बुक है, इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है वी कृष्ण स्वामी ने, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट ने ये। फिर विश्व में केसर का सबसे ज्यादा उत्पादक देश कौन सा है, सबसे ज्यादा कहाँ पे होती है केसर, तो ईरान में होती है। अभी आपको याद होगा आ, कौन सा कश्मीरी केसर को भी जीआई टैग मिला था, और ये दुनिया का एकमात्र ऐसा केसर है जो कि 1600 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है। फिर आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं, और ये भी पच्चीसवें नंबर के हैं। फिर है आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के सीईओ का नाम बताओ, मनु साहनी है, और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? दुबई में है। फिर है कावेरी नदी का उद्गम किस राज्य से होता है, तो कर्नाटक से। कर्नाटक के जो ब्रह्मगिरी पर्वत है वहां से निकलती है कावेरी। और कावेरी जल विवाद मुख्य रूप से देखो तीन राज्यों और एक यूनियन टेरिटरी के बीच में, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल और पुडुचेरी, लेकिन मुख्य रूप से तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में ही है। एमएसएमई डे कब मनाते हैं? सत्ताईस जून को मनाते हैं। एमएसएमई मतलब होता है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज। और एमएसएमई मंत्री कौन है हमारे? नितिन गडकरी जी हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है नागपुर। और अभी एमएसएमई सचिव बने थे कौन? ए के शर्मा। वैसे नितिन गडकरी जी के पास एक और मंत्रालय है, राजमार्ग व परिवहन मंत्रालय, और राजमार्ग व परिवहन मंत्रालय के अभी सचिव बने थे कौन? गिरधर अरमाने। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है डीआरडीओ दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा एक जनवरी को। फिर है विश्व ब्रेल दिवस, ये हमने मनाया चार जनवरी को। अच्छा, ब्रेल लिपि में कितने डॉट्स का इस्तेमाल होता है? कई बार मैंने आपको बताया है, ये छह डॉट्स का इस्तेमाल होता है। फिर है सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस, ये हमने अभी नौ जनवरी को मनाया था। और एक अंतरराष्ट्रीय प्रवासी दिवस होता है जो हम अट्ठारह दिसंबर को मनाते हैं, जिसकी थीम थी लास्ट टाइम वी टुगेदर. फिर है विश्व हिंदी दिवस, ये हमने 10 जनवरी को मनाया। और एक नेशनल हिंदी डे होता है वो हम 14 सितंबर को मनाते हैं। नेशनल यूथ डे, राष्ट्रीय युवा दिवस, ये हमने 12 जनवरी को मनाया। स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है इस दिन। और थीम क्या थी इसकी? Channelising youth power for nation building. और एक इंटरनेशनल यूथ डे, वो भी 12 तारीख को ही मनाते हैं, लेकिन महीना उसका होता है अगस्त का। वैसे 12 अगस्त को वर्ल्ड एलिफेंट डे भी मनाया जाता है। अच्छा, एलिफेंट किन किन राज्यों का राजकीय पशु है? तीन का है, कर्नाटक, केरल और झारखंड। फिर है सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस, ये हमने 14 जनवरी को मनाया था।
इंग्लिश में बोलेंगे तो आर्म्ड फोर्स वेटरन्स डे। फिर है भारतीय सेना दिवस, ये हमने 15 जून जनवरी को मनाया, 15 जनवरी को बहत्तरवां मनाया था इस बार। फिर है विश्व वन्य जीव दिवस, ये हमने 3 मार्च को मनाया और इसकी थीम क्या थी? Sustaining all life on earth, पृथ्वी पर सभी का जीवन बनाए रखना। और 3 मार्च को वैसे हम वर्ल्ड हियरिंग डे भी मनाए थे, आ, विश्व हियरिंग दिवस, जिसकी थीम थी hearing for life don't let hearing. फिर राष्ट्रीय बालिका दिवस, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ये हम हर साल 24 जनवरी को मनाते हैं और पिछली बार से हम 24 जनवरी को इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी मना रहे हैं और इस बार इसकी थीम थी learning for people, planet, prosperity and peace. और ये तो हो गया देखो राष्ट्रीय बालिका दिवस। एक अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी मनाते हैं, वो हम 11 अक्टूबर को मनाते हैं। और अगर बात करें कि हमने कहा ना अभी कि 24 जनवरी को इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी मनाते हैं, तो नेशनल एजुकेशन डे कब मनाते हैं, ये भी आपके माइंड में आना चाहिए। ये हम 11 नवंबर को मनाते हैं क्योंकि भारत के पहले जो शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, उनका जन्मदिन होता है उस दिन। एक और डे आप याद रखो, वो भी इंपॉर्टेंट है, क्या नाम है, आ, कौन सा डे है वो? इंटरनेशनल वुमेन डे, ये हम 8 मार्च को मनाते हैं। फिर राष्ट्रीय मतदाता दिवस, वोटिंग डे, ये हम 25 जनवरी को मनाते हैं। और 25 को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को भारतीय चुनाव आयोग का गठन हुआ था। और इस बार की थीम क्या रही? Electoral literacy for stronger democracy, मजबूत लोकतंत्र के लिए चुनावी साक्षरता। वैसे 25 जनवरी को हम नेशनल टूरिज्म डे भी मनाते हैं। एक वर्ल्ड टूरिज्म डे भी आप सुनोगे, वो हम 27 सितंबर को मनाते हैं। तो वो तो हम वर्ल्ड टूरिज्म डे 27 सितंबर को, नेशनल टूरिज्म डे 25 जनवरी को मनाते हैं, ये याद रखना है आप। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का Revision वाला वीडियो। होप सो आपको ये अच्छा लगा होगा। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा, और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो। आप लाइक करोगे तो हमें भी अच्छा लगेगा, हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। इतनी मेहनत करके आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं तो थोड़ा बहुत तो हमारा भी हक बनता है अच्छा लगने का। और प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ में, या अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप है, फेसबुक व्हाट्सअप अगर आप यूज करते हैं तो वहां पे एक बार इसे शेयर जरूर कर देना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करेंगे। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।